Welcome back to my channel. So friends, आज की वीडियो में shahrukh khan के pathan movie की इस इमेज को ड्रॉ करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने ब्रुस्टो ब्रांड की A4 size की शीट ले ली है और इसे मैं ड्रॉइजी ऐप के थ्रू ड्रॉ करने वाली हूँ। और यहाँ पर मैंने ग्रिड मेथड से आउटलाइन ड्रॉ कर ली है और इस पिक्चर को स्टार्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर केमलिन ब्रांड की चारकोल पेंसिल का यूज़ किया है। सो रेफरेंस इमेज में आप देख सकते हैं कि गॉगल काफ़ी ज़्यादा डार्क ब्लैक दिखाई दे रहा है और वहाँ से जो स्किन है वो भी थोड़ी सी दिखाई दे रही है। तो हमें माइंडसेट ये रखना है कि हमें फर्स्ट लेयर में थोड़ा लाइट अप्लाई करना है चारकोल को, और आप चारकोल पाउडर का भी यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैंने चारकोल पेंसिल डायरेक्ट यूज़ की है और चारकोल पेंसिल को मैंने कहीं पर डार्क और कहीं पर लाइट इस तरह से चलाया है। और जब मैं इसे मेकअप ब्रश से ब्लेंड कर रही हूँ तो जो लाइट पार्ट है वहाँ पर भी मैं उसे अच्छे से अप्लाई करके उसे मर्ज कर रही हूँ ताकि लाइट और डार्क का जो कॉम्बिनेशन है जो रियल इमेज में रेफरेंस इमेज में दिखाई दे रहा है वैसा हम अचीव कर सकें। सो जो ये डार्कनेस और लाइटनेस है इसे अचीव करने में आपको 2 से 3 लेयर लगेगी। उसके बाद आप देखिए हम जैसा रेफरेंस इमेज में दिखाई दे रहा है वैसा ही मैं यहाँ पर ड्रा कर पाई हूँ। और सेम टेक्निक से आपको 2 से 3 लेयर अप्लाई करके और लाइट प्रेशर के साथ एंड then dark जहाँ पर दिखाई दे रहा है वहाँ पर डार्क करते हुए मेकअप ब्रश से आपको ब्लेंड कर देना है। और इस तरह से देखिए गॉगल पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है और नोज़ के पास जो डार्क पार्ट दिखाई दे रहा है वहाँ पर मैं डायरेक्ट मैंने डार्क अप्लाई कर दिया है। आईब्रो में मैंने फर्स्ट लेयर जो है वो ब्लेंडिंग स्टम्प पे जो चारकोल लगा होता है उसी से फर्स्ट लेयर चला दी है। एंड then मैंने केमलिन सॉफ्ट चारकोल पेंसिल के हेल्प से उसे अच्छे से शार्प करके जो हेयर के डायरेक्शन है, आईब्रो के हेयर जिस दिशा में जा रहे हैं वहाँ पर स्ट्रोक्स लगा दिए हैं और उसे ब्लेंडिंग स्टम्प से ब्लेंड कर दिया। और then मैंने टम्बो ज़ीरो इरेजर के हेल्प से जो लाइट की वजह से जहाँ पर कुछ वाइट हेयर दिखाई देते हैं, एक्चुअल में वाइट नहीं होते, वो लाइट जिस डायरेक्शन से गिर रहा है उस हिसाब से वो वहाँ पर वाइट दिखाई देता है। तो उसे अचीव करने के लिए हम टम्बो ज़ीरो इरेजर या आपके पास जो भी इरेजर हो उसके हेल्प से आप वो लाइटनेस वहाँ पर दिखा सकते हैं। और इसी तरह से मैंने दोनों आईब्रो ड्रॉ कर लिए हैं। तो चलिए अब शेडिंग पार्ट में हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। और यहाँ पर मैं अब इसके बाद स्टार्ट करने वाली हूँ नोज़ को। तो नोज़ में जो ये नोस्ट्रिल वाला पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर डायरेक्ट हम चारकोल पेंसिल का यूज़ करेंगे और यहाँ पर ब्लेंडिंग स्टम्प से हम ब्लेंड कर देंगे। और स्किन वाले पार्ट में जो नोज़ वाला पार्ट है वहाँ पर मैंने 2H pencil ब्रूस्टो ब्रांड की यूज़ की है और मैंने इसे बिल्कुल लाइट प्रेशर के साथ में एक फर्स्ट लेयर चला दी है पूरे नोज़ पर। और इसे मैंने ब्रश की हेल्प से, मेकअप ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर दिया है। सो ब्लेंड करने के बाद ये थोड़ा सा अच्छा खासा डार्क दिखाई देने लगा है। अब नोज़ पार्ट में जो ये लाइट एंड डार्क जो हमें दिखाना होता है उसके लिए जहाँ पर डार्क दिखाई दे रहा है वहाँ हम फर्स्ट लेयर और चलाएंगे। जो ब्लैक पार्ट है उसे हमें अचीव करने में 2 से 3 लेयर लगेगी और जब हम सेटिस्फाइड हो जाएंगे, हमारा मन चाहा जो हम स्किन टोन चाह रहे हैं वो मिलने के बाद हम नेक्स्ट पार्ट में जो स्किन वाले पार्ट में आगे बढ़ जाएंगे। तो इसके लिए भी मैंने यहाँ पर 2H pencil का ही यूज़ किया है और फर्स्ट लेयर लगाने के बाद जहाँ पर डार्क दिखाई दे रहा है वहाँ पर मैंने सेकंड लेयर लगा दी और उसे भी ब्लेंड कर दिया। और लिप्स के लिए हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जो माउथ वाला पार्ट होता है जहाँ पर दोनों लिप्स मिलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डार्क होता है। तो यहाँ पर मैंने डायरेक्ट चारकोल पेंसिल का यूज़ किया है, उसे अच्छे से 2 बार मैंने वहाँ पर अप्लाई करने के बाद ब्लेंड कर दिया है। और जो लिप्स का ऊपर वाला पार्ट होता है वो निचले पार्ट की कंपैरिजन में ये थोड़ा सा डार्क होता है। तो यहाँ पर जो मैंने फर्स्ट लेयर लगाई है वो 2H pencil की हेल्प से ही मैंने यहाँ पर ऊपर वाले लिप को ड्रॉ किया है और उसे मेकअप ब्रश से ब्लेंड कर दिया है। और टाम्बो ज़ीरो इरेजर की हेल्प से मैं यहाँ पर हाईलाइट दे रही हूँ जहाँ जहाँ पर नीडेड है। और इसी तरह से मैं लोअर लिप भी ड्रॉ कर लूँगी और इसे मैं अपर लिप की कंपैरिजन में मैं इसे थोड़ा सा लाइट रखूँगी। और यहाँ पर मैंने इसे भी हाईलाइट दे दिया है, जैसा रेफरेंस इमेज में दिखाई दे रहा है आपको भी सेम टू सेम करना है। और मुस्टेचे के लिए मैंने जो ब्लेंडिंग स्टम्प में चारकोल लगा होता है उसी से मैंने फर्स्ट लेयर चला दी है। सो आपको भी ऐसे ही करना है। और नोज़ के जस्ट नीचे जो ब्लैक पार्ट दिखाई दे रहा है, जो लाइट जिस डायरेक्शन से आ रही है उसकी वजह से यहाँ नोज़ के जस्ट नीचे काफ़ी ज़्यादा डार्क दिखाई दे रहा है। सो वहाँ पर मैंने डार्क कर दिया है। पूरे मुस्टेचे में जो फर्स्ट लेयर है वो ब्लेंडिंग स्टम्प से ही चला दी है। और जो हेयर बनाने के लिए मैंने चारकोल पेंसिल से स्ट्रोक्स लगा दिए हेयर के डायरेक्शन में।